नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे रूस के नए कानून के बारे में। रूस आपको पता आने अभी थोड़े टाइम के बाद में कुछ नए और अजीबोगरीब नियम लेके आ रहा है। हमने पहले बोला ना कि रूस में कोई भी आदमी बिना वीजा के रह सकता है, जॉब कर सकता है, वो एक लोगों को बुलाने का जरिया था। अब देखिए क्या नियम निकला है। नियम का क्या एक मंत्री का बयान है, जॉब करते हुए सेक्स करें Russia में नया कानून, ये जरूरी है। ऐसा क्यों भाई साहब? हालांकि ऐसे वीडियोस मैं बनाता नहीं हूं, लेकिन जब न्यूज में ही सब कुछ चल रहा है तो हमें बताने में कहाँ दिक्कत है। न्यूज का मतलब ही लोगों के साथ शेयर करना होता है। तो सरकार ने ऐसी बयान क्यों दिया है कि Russia में जॉब करते हुए आप बहाना नहीं बना सकते कि मैं मैं बिजी हूं, मुझे टाइम नहीं मिल रहा है, सेक्स करना जरूरी है, टाइम निकालना पड़ेगा। ऐसा Russia पुतिन साहब के जो मंत्री उन्होंने बयान क्यों दिया है? पहले उन्होंने ये बोला कि हमारे देश में कोई भी लोग आओ पहुंचो, अभी ये बोल रहे हैं कि ये सेक्स करना जरूरी है। तो ये कहाँ पे ये बातें घूम रही है, इसके साथ हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। अगर आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट करके मुझे जरूर बताना। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। आप देख सकते हैं भाई साहब, ये देखो क्या न्यूज है। पुतिन के मंत्री बोले काम के बीच में शारीरिक संबंध बनाए नागरिक, गिरती जन्म दर से निपटने के लिए दिया आदेश, कहा आबादी पर टिका हमारा भविष्य। ये न्यूज है सत्रह नौ दो हजार चौबीस का, यानी कब का न्यूज है? आज से दो दिन पहले का ये न्यूज है। आप लोगों के साथ मैं इस बातें शेयर किस लिए कर रहा हूं, अब इस बात को थोड़ा समझिए। ये है Russia. अब Russia नक्शे में भाई साहब इतना बड़ा है कि आप सोच नहीं सकते। भारत से, भारत को आप कितना बड़ा देश मानते हैं? हम सोचते हैं ना भारत बहुत बड़ा देश है, भारत से पांच गुना बड़ा देश है Russia, तो आप समझ लो। और जनसंख्या की बात करें तो मात्र एक सौ छियालीस मिलियन पॉपुलेशन है, तो जनसंख्या तो ये मान लो कुछ है ही नहीं भारत के सामने, लेकिन देश इतना बड़ा है आप समझ लो। ये नजदीक जितने भी देश है ना सब इनके पहले पंद्रह टुकड़े हो चुके हैं, फिर भी ये अभी इतना बड़ा देश है कि एक देश से दूसरी, एक छोर से दूसरे छोर पहुंचते हैं ना, इससे पहले आप दिल्ली पहुंच जाओगे Russia से, इतना लंबा और टाइम लग जाता है। इंडिया से पांच गुना होने के बावजूद यहाँ पे जनसंख्या कम है। और इसका रीजन ये है कि भाई साहब सीधा सीधा बात करें तो आपको पता है अभी Russia और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है। पिछले लगभग काफी साल, काफी लगभग दो साल में दस लाख लोग हैं जो Russia छोड़ के अलग अलग देशों में जा चुके हैं। तो एक तो ये रीजन हो गया। दूसरा रीजन ये है कि यहाँ पे महिलाओं का प्रतिशत इस देश में सबसे ज्यादा है, चौवन प्रतिशत महिलाएं हैं। Russia को उन दस देशों में शामिल किया गया है जहां पे महिलाएं ज्यादा हैं, पुरुष कम है। तो एक दूसरा रीजन ये हो गया। तीसरा रीजन ये हो गया कि इनकी जो जनसंख्या ना धीरे धीरे कम होती जा रही है। पिछले छह महीने में एक लाख बच्चे भी नहीं जन्मे हैं और यहाँ इंडिया में एक दिन में एक लाख बच्चे जन्म जाते हैं पूरे भारत में। समझे इस बात को, जनसंख्या इनकी धीरे धीरे डाउन होती जा रही है। दूसरा बड़ा एक बड़ा कारण इसमें यह बताया गया है, जो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था उस टाइम Russia के बता रहे हैं कि 25 लाख लोगों की मौत हुई थी, तो वो वहां से शुरुआत इसकी दौर चली थी। और 1955 से लेके उन्नीस दो हज़ार चौबीस तक अगर इसकी देखा जाए तो जनसंख्या ग्राफ है ना, यहां से लेके ऐसे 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 जा रहा है। अब आप इस बात को समझे। फिर भी इंडिया के लगभग विदेश मंत्रालय के अनुसार पंद्रह हजार इंडियन रहते हैं, लेकिन मेरे आंकड़े के अनुसार लगभग तीस हजार इंडियन लोग रहते हैं। और वैसा इंडिया के ज्यादा इच्छुक हैं रशियन लड़की के साथ शादी करने के लिए, और रशियन भी भाई साहब इंडियन लड़कों के साथ शादी करने के लिए बहुत ज्यादा हैं। आपको पता है, आप आए दिन न्यूज में सुनते रहते होंगे Russia में जाके शादी करना। तो Russia में जाके शादी आप भी कर सकते हैं, इसके लिए बेनिफिट आपको बहुत ज्यादा है। बेनिफिट एक तो ये कि भाई साहब आप वहां पे मालिक बन सकते हैं, क्योंकि वहां पे ज़मीन बहुत है, लोगों के पास बिजनेस है, ज़मीन है, लेकिन उनके पास अभी तो लड़कों की इतनी ज़्यादा कमी है। ये आंकड़े रियल आंकड़े नहीं है, सच बात यह है। 2022 के बाद में इतनी, पहले तो कोरोना आ गया, उसके बाद ये युद्ध चल रहा है, तो वहाँ पे जो जवान लड़के हैं उनकी बहुत ज़्यादा कमी चल रही है और लड़कियों की तादाद वहाँ पे ज़्यादा है। दूसरी बात, वहाँ के जो डिवोर्स का सिस्टम है ना, तो तलाक वाला सिस्टम बहुत ज़्यादा Russia में, इतना जल्दी तलाक हो जाता है कि आप सोच नहीं सकते। तो लड़कियाँ भी डरती हैं शादी करने से, वो इतना जल्दी शादी करती नहीं है। तो वहाँ पे शादी का प्रचलन भी बहुत धीरे, मतलब उम्र निकल जाती है, शादी नहीं होती, तो फिर बच्चे तो आपको पता है किस तरीके से होते हैं। हालांकि ये कल्चर इंडिया में भी आ रहा है, लेकिन इंडिया में इसको पार करते करते पचास साल और लग जाएंगे, लेकिन इंडिया में अभी बहुत है। तो वहाँ पे दूसरी बात, अनएम्प्लॉयमेंट रेट यानी बेरोजगारी दर बहुत कम है, चार प्रतिशत के करीब है, जॉब आसानी से आपको मिल जाता है। मैं एक आंकड़ा दिखा देता हूं, उन्नीस सौ पचपन से लेके दिख रहा आपको और दो हज़ार चौबीस तक। उन्नीस सौ पचपन में देख सकते हैं ग्यारह करोड़ के लगभग इसकी जनसंख्या यहाँ पे है, और यहाँ पे देख सकते हैं भाई साहब चौदह करोड़ अट्ठाईस लाख बीस हजार चार सौ तेईस है। यानी उन्नीस सौ पचपन से लेके दो हज़ार चौबीस तक के आंकड़ों में कितनी जनसंख्या भाई साहब, लगभग तीन साढ़े तीन करोड़ का ही आंकड़ा ये पार कर पाया है। दूसरी बात करें तो यहाँ तीन सालों तक तो ठीक ठाक था इनका, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ पैंसठ तक तो लगभग एक प्रतिशत इनका जन्म दर थी। दो हज़ार चौबीस में देखो भाई साहब माइनस, दो हज़ार तेईस, चौबीस, बीस, दस, पंद्रह सब माइनस, यानी जनसंख्या दिन प्रतिदिन इस देश की घटती जा रही है। ईयरली चेंजिंग में देख सकते हैं बासठ हजार, एक लाख उनतीस हजार, दो लाख छप्पन हजार, ये चेंजिंग होता जा रहा है, यानी इतनी जनसंख्या यहाँ पे कम होती जा रही है, सालाना डाउन होती जा रही है। दो हज़ार पच्चीस में इसकी जनसंख्या देख सकते हैं कितनी होगी, चौदह करोड़ उनचास हजार उनचास, चौदह करोड़ उनचास लाख सत्तानवे हजार तीन सौ तैंतालीस। और दो हज़ार पचास में देख सकते हैं कितनी होगी, तेरह करोड़ इकसठ, यानी डाउन दो हज़ार पचास तक इतनी ज्यादा डाउन हो जाएगी। देख सकते हैं माइनस का निशान दिख रहा है आपको, यानी ये एक आंकड़ा लगाया गया है कि इसकी जनसंख्या कम होगी। बर्थ रेट यानी एवरेज अगर देखा जाए ना तो Russia में एक महिला के कम से कम टू पॉइंट वन यानी जन्म दर होनी चाहिए बच्चों की, और यहाँ पे पता है कितनी चल रही है, पे चल रही है वन पॉइंट फोर, यानी डेढ़ बच्चा भी एक महिला पैदा नहीं कर पा रही है, होना चाहिए लगभग सवा दो। तो इस तरीके से भाई साहब डाउन होगी तो Russia के मंत्री तो बेचारा बयान सही देगा ना कि भाई साहब बच्चे पैदा करो, चाहे आपको अपना जॉब को बीच में छोड़ते हुए सेक्स करना चाहिए, आप बहाने नहीं बना सकते, मेरे पास काम नहीं है, जॉब नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, मुझे टाइम नहीं है, मैं बिजी रहता हूँ, ये बहानेबाजी नहीं चलेगी। जनसंख्या बढ़ाओ, जनसंख्या बढ़ेगी तो ही हमारे देश का अस्तित्व रहेगा, वरना हम धीरे धीरे लुप्त होते जा रहे हैं। आगे आने वाले समय में सौ सालों में Russia खत्म हो सकता है, ये स्थिति सामने आ रही है। ये एक देश की बात नहीं है, यूरोप देशों में भी ये स्थिति है। इंडियन लोगों की, एशियन लोगों की मांग क्यों बढ़ी है, इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि एशिया में तो भाई साहब एकदम क्या बताएं <laughs> समझ से बाहर की बातें हैं, हम, हमने चीन को पीछे कर दिया ना, तो इसलिए मांग बढ़ी है कि एशियन इंडिया के लोग आएंगे तो हमारी आबादी में इजाफा हो सकता है। आप समझे इस बात को, सच बात यह है, इनडायरेक्टली कोई भी देश ये नहीं बोल सकता कि इंडिया के लोग आओ हमारे देश में शादी कर लो, हमें बच्चा पैदा करके दे दो, लेकिन इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं मैं समझता हूं कि मैसेज ये हो सकता है। Russia में कितने जो भी इंडियन जा रहे हैं सब शादी कर रहे हैं, लेकिन भाई साहब मेरा रिक्वेस्ट ये है, कुंवारे लोग है ना उन्हीं पे लागू होती है, अनमेरिड पे। मैरिड आदमी ये कदम मत उठा लेना, वरना बर्बाद होते देर नहीं लगेगी आपको। जनसंख्या बढ़ावा देने के लिए सरकार ने पिछली बार पुतिन ने भी बयान दिया था कि एक महिला को सात से आठ बच्चे, दस बच्चे तक पैदा करने चाहिए, और जो महिला स्वस्थ बच्चों को पैदा करेगी जैसे आठ से दस बच्चों को उनको हम इनाम देंगे। और ये पहले एक इनाम का सिस्टम चल रहा था कि जिस महिला के आठ दस बच्चे होते थे उनको सरकार खास तौर से सम्मानित करती थी कि भाई साहब ये महिला ने बहुत अच्छा काम किया हमारे देश के लिए, इनको सम्मानित करते हैं। अभी अभी ये कुछ टाइम पहले एक नियम निकला था कि जो पढ़ने पढ़ने लिखने पच्चीस साल तक की महिलाएं हैं वो स्वस्थ बच्चा पैदा करने पर लगभग एक लाख रूबल के करीब उनको इनाम दिया जाएगा। ये तरीके हैं जनसंख्या को बढ़ाने।